दोस्तों नमस्कार। भूगोल के इस अध्ययन में आज हम नगरीकरण के बारे में अध्ययन करेंगे। दोस्तों नगरीकरण टॉपिक से बहुत से सवाल पूछे जाते हैं, यानी कि हमारा नगरीकरण जो है वो एक महत्वपूर्ण टॉपिक है और इस टॉपिक से परीक्षाओं में बहुत से सवाल पूछे जाते हैं और हमारा भी दायित्व है कि हमें नागरिक नगर के जो विकास की अवस्थाएं हैं उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि यदि हम अपने देश के अच्छे नागरिक हैं, अच्छे शहरी में हैं, तो हमें ये अंदाज़ा होना चाहिए कि नगरों का विकास कैसे हुआ और कैसे विकास होता है। ये सब देखते हुए हम यदि कहीं पर कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो उस प्रॉपर्टी की आगे क्या वैल्यू होगी इसके बारे में भी हमें ज्ञान हो जाएगा। तो दोस्तों आइए हम हम नगरीकरण के बारे में अध्ययन कर लेते हैं। जैसा कि नगरीकरण से ही शब्द से ही स्पष्ट होता है कि यहाँ पर नगर जो विकास होता है उस नगर के बारे में विस्तार से अध्ययन किया जाता है। तो दोस्तों इस नगर के बारे में जो अध्ययन करने का यानी कि नगरीकरण का जनक जिन्हें माना जाता है, नगरी भूगोल का जनक ये गिडीज यूरोप के थे और इन्होंने एक अपनी पुस्तक लिखी थी द कल्चर ऑफ सिटीज़, और 1938 में ये पुस्तक प्रकाशित हुई थी। वहीं इसके बाद ही लेविस ममफोर्ड नाम के एक विद्वान ने नगरीकरण के बारे में कई अवस्थाओं का अध्ययन किया, यानी तो दोस्तों यहाँ पर हम नगरीकरण के बारे में, नगरीकरण प्रक्रिया क्या है और ये कैसी होती है और ये कहाँ कहाँ होती है और इसकी क्या अवस्थाएं होती हैं, इसके बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। तो आप हमारे वीडियो के साथ बने रहें और वीडियो को अंत तक जरूर देखें, जिससे कि आपको नगरीकरण के बारे में जो भी सवाल हैं उन सारे सवालों का समाधान यहाँ पर आपको मिल जाएगा, यानी कि हर प्रश्न का उत्तर यहाँ पर होगा। और नगरीकरण से संबंधित यदि कैसा भी प्रश्न परीक्षाओं में आए तो उसका उत्तर आप तुरंत ही ढूंढ लेंगे। तो दोस्तों देखते हैं कि नगरीकरण क्या है। तो नगरीकरण क्या है या नगरीकरण स्वतः स्फूर्त नैसर्गिक, यानी नगरीकरण जो होता है वो स्वतः स्फूर्त नैसर्गिक प्रक्रिया है, यानी एक ऐसी प्रक्रिया है कि जो अपने आप में ही चलती रहती है, जिससे अधिवासी, और इस प्रक्रिया से क्या होता है, अधिवासीय तंत्र, यानी कि जो रहने की व्यवस्था होती है अधिवासीय तंत्र, उसका क्या होता है, एवं भूमि प्रयोग और भूमिका और नगरीय संरचना एवं आर्थिक क्रियाओं में परिवर्तन होता है। यानी कि ये बहुत ही सटीक बंधे हुए शब्दों में नगरीकरण की परिभाषा है, यानी कि अधिवास तंत्र, भूमि प्रयोग, नगरीय संरचना एवं आर्थिक क्रियाओं में परिवर्तन होता है। तो यहाँ पर जनसंख्या जो है वो बढ़ जाती है। और दूसरी बात, नगर का आकार बढ़ता है और तीसरी बात जो है वो संरचना जो है वो बढ़ जाती है, यानी कि नगरीकरण की संरचना बढ़ जाती है। और कार्य क्षेत्र यानी कि काम करने का क्षेत्र भी अलग अलग हो जाता है। जैसा कि जो ग्रामीण क्षेत्र हैं वहाँ पर अधिकतर जनसंख्या जो है वो कृषि कार्य में लगी होती है, जबकि नगरों में पचहत्तर प्रतिशत जनसंख्या जो है वो द्वितीयक और तृतीयक कार्यों में लगी होती है। तो द्वितीयक कार्य कृषि से छोड़कर जो कृषि से संबंधित कार्य होते हैं बाजार का, और तृतीयक कार्य सेवा का होता है, जिसमें कि टीचिंग, डॉक्टरी और वकालत जैसे पेशे आते हैं। तो इनमें जो है वो कुल मिलाकर लगभग पचहत्तर प्रतिशत जनसंख्या इनमें लगी हुई होती है। तो दोस्तों इस तरह से हमारे नगरों का विकास होता है। तो ये नगरीकरण की प्रक्रिया कहलाती है। अब हम देखते हैं कि नगरों का इतिहास क्या है, यानी कि कब से हमारी इस पृथ्वी पर नगर बनना शुरू हुए। तो दोस्तों जब मनुष्य जंगली जीवन से यानी कि जो जंगल में रहता था, यानी कि पाषाण युग से बाहर निकला और उसने कृषि करना शुरू किया, तो इस कृषि के साथ ही साथ यानी कि जब खेती करना शुरू किया तो खेती के साथ ही साथ उसने नहरों अब नदियों के किनारे रहना शुरू किया और वहाँ पर सभ्यताओं का विकास हुआ। तो इसी सभ्यताओं के आश्रय सबसे पहले जो नगर था वो आज से लगभग ईसा ईस्वी से पूर्व यानी कि 2000 वर्ष से हो गए हैं और 5000 वर्ष पूर्व, ईसा से 5000 वर्ष पूर्व से लेकर और 3000 ईस्वी पूर्व में दजला फरात नामक नहरों जो हैं नदियां हैं, वहाँ पर जो सभ्यता का विकास हुआ तो वहाँ पर पहले नगरों का विकास हुआ था दजला फरात में। वहीं आधुनिक काल में नगरीकरण का जो मुख्य कारण था वो है औद्योगिक विकास व तकनीकी विकास। यानी कि पहले जो यहाँ पर कारण था वो था कृषि, यानी मनुष्य का स्थायी रहना, और इसके बाद में आज का जो नगरों का विकास हुआ है उसमें औद्योगिक विकास यानी कि औद्योगिकरण और तकनीकी विकास, ये जो है बहुत ही महत्वपूर्ण दो पहलू हैं जिसके कारण नगरों का विकास हुआ। तो नगरों के विकास को दो भागों में बांटा जाता है, यानी कि बीसवीं सदी जो है वही एक ऐसी सदी थी जो कि जनसंख्या के विस्फोट का समय था। तो बीसवीं सदी से पूर्व जो है वो विकसित देशों में, बीसवीं सदी से पूर्व विकसित देशों में नगरों का विकास हुआ। वहीं बीसवीं सदी के पश्चात जो है वो विकासशील देशों में नगरों का तेजी से विकास हुआ और इसका मुख्य कारण जनसंख्या विस्फोट और स्थानांतरण है। यानी कि नगरों का जो मुख्य कारण है नगर विकास का, तो वहाँ पर जनसंख्या की वृद्धि है और इधर उधर से आकर जो जनसंख्या वो बस जाती है। तो इसमें लगभग एक तिहाई जनसंख्या जो है वो इधर उधर से स्थानांतरण करके आती है, और शेष जनसंख्या नगरों की बढ़ती है। नगरों की जो आबादी अधिक होती है और सुविधाएं भी अच्छी होती हैं, इसलिए नगरों की जनसंख्या में भी तीव्र विकास हुआ है। नगरीकरण के विश्लेषण के आधार जो हैं वो अलग-अलग हैं। अलग-अलग देशों में अलग-अलग जनसंख्या पर नगरों को मान्यता दी जाती है, क्योंकि हमारे यहाँ भारत में जो है वो केवल पाँच हज़ार जनसंख्या पर नगर घोषित किया जाता है, जबकि डेनमार्क में बहुत ही कम, लगभग दो सौ पचास जनसंख्या हो, यानी कि दो सौ पचास जहाँ पर व्यक्ति रहते हों वहाँ पर नगर का मान्यता मिल जाती है और वहाँ पर नगर पालिकाएँ बन जाती हैं। और फ्रांस में ये है दो हज़ार और नीदरलैंड में बीस हज़ार है, जबकि संयुक्त राज्य अमेरिका में पच्चीस सौ है और पच्चीस सौ का जस्ट डबल हमारे भारत में है, यानी कि भारत में पाँच हज़ार पर जनसंख्या पर किसी भी गांव को नगर की मान्यता मिल जाती है। तो इसके लिए चार सौ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर का घनत्व होना चाहिए, यानी कि नगर का घनत्व बहुत अधिक होना चाहिए, चार सौ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, और पचहत्तर प्रतिशत जनसंख्या गैर कृषि कार्यों में लगी होनी चाहिए। ये भी भारत में विशेषता है, यानी भारतीय जो सभ्यता है, हमारे देश का जो कानून है उसमें ये है कि ये पाँच हज़ार जनसंख्या होनी चाहिए, चार सौ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर होना चाहिए और पचहत्तर प्रतिशत से के लगभग लोग गैर कृषि कार्यों में लगे होने चाहिए, तभी जो है उस गांव को नगर की मान्यता मिलती है। और आगे है जनसंख्या का धर्म निरपेक्ष स्थानांतरण। ये है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के अनुसार नगरों की जनसंख्या वृद्धि का लगभग एक तिहाई भाग स्थानांतरण होता है और इसी स्थानांतरण को जनसंख्या का धर्मनिरपेक्ष स्थानांतरण कहते हैं, यानी कि ये किसी धर्म या किसी के दबाव में नहीं होता है और ये स्वतः ही होता रहता है। इसे संयुक्त राष्ट्र संघ ने धर्मनिरपेक्ष स्थानांतरण कहा है। है कि नगरीकरण की अवस्थाएं, यानी कि ये नगरीकरण की अवस्थाएं हैं। नगरीकरण की अवस्थाएं यानी किसी भी देश में नगरीकरण किस तरह से होता है और उसकी क्या-क्या अवस्थाएं होती हैं और किस कब तेजी से होता है कब धीरे होता है, इसके बारे में यहाँ पर अध्ययन किया जाता है। तो इसमें एक पहली अवस्था होती है प्रारंभिक अवस्था। इस अवस्था में नगरों का विकास होता है, लेकिन नगरों का जो विकास है उसमें जो जनसंख्या का प्रतिशत होता है, संपूर्ण देश की जनसंख्या का लगभग 25 प्रतिशत यानी कि 20 से 25 प्रतिशत ही नगरों में रहता है। और नगरों का विकास जो है वो कम होता है और कम जनसंख्या नगरों में रहती है। इसके बाद में दूसरी अवस्था आती है, धीरे धीरे विकास और तीव्र होता है तो ये त्वरण अवस्था आ जाती है। दूसरी अवस्था जो है वो त्वरण अवस्था यानी कि तीव्र गति से विकास होता है।
यहाँ पर जो है वो बहुत ही तीव्र गति से विकास होता है। तो इस अवस्था में लगभग पचहत्तर प्रतिशत जनसंख्या नगरों में निवास करने लगती है और नगरों का आकार बड़ा होने लगता है और नगर जो है वो विकसित अवस्था में पहुँच जाते हैं। अगला है अंतिम अवस्था। अंतिम अवस्था में ये होता है कि देश की संपूर्ण जनसंख्या पूर्णतया नगरों में ही निवास करने लगती है, यानी कि लगभग नब्बे परसेंट जनसंख्या नगरों में निवास करना शुरू हो जाती है। और कनाडा, न्यूजीलैंड, कनाडा और फ्रांस ये देश हैं जहाँ पर जो है नगरों की संख्या बहुत अधिक है और नगर बहुत अधिक हैं, ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत ही कम लोग रहते हैं। तो यहाँ पर जो है ये पूर्णतया सैचुरेटेड देश हैं और इन देशों में नगर की तीसरी अवस्था है, नगरीकरण की तीसरी अवस्था है। अब नगरीकरण की इन्हीं अवस्थाओं को हम यहाँ पर डायग्राम के द्वारा भी दिखा सकते हैं। तो इस डायग्राम में हमने इधर बनाया है, इस अक्ष पर जो है वो यक्स और बाई, ये दो अक्ष हैं। तो यक्स अक्ष पर हमने नगरीकरण की अवस्थाएँ लिख ली हैं और बाई अक्ष पर ये जनसंख्या है, जनसंख्या प्रतिशत में, यानी कि जनसंख्या का परसेंट है बीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत, साठ प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत और सौ प्रतिशत। तो पहली अवस्था में जनसंख्या केवल बीस प्रतिशत ही होती है और ये बहुत धीरे धीरे बढ़ती है। बीस से पच्चीस और तीस, चालीस तक जाने में बहुत अधिक टाइम लगता है। उसके बाद में दूसरी अवस्था जो होती है, तीव्र गति से जनसंख्या यहाँ पर बढ़ती है। यहाँ पर जनसंख्या बहुत तेजी से बढ़ती है और लगभग पचहत्तर अस्सी परसेंट तक पहुँच जाती है। वहीं तीसरी अवस्था में अस्सी से ऊपर और नब्बे और हंड्रेड परसेंट तक हो जाती है। तो ये तीसरी अवस्था होती है। तो ये नगरीकरण की तीन अवस्थाएँ होती हैं। तो दोस्तों अब देख लेते हैं कि नगर के विकास की तीन अवस्थाएँ क्या हैं। अब ये नगर के विकास की अवस्थाएँ हैं। नगर के विकास और नगरीकरण दोनों एक से ही मिलते जुलते शब्द हैं, इसलिए आपको इसमें अंतर करना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पर ये देख लेना बहुत ही ज़रूरी है कि नगरीकरण और नगर में बहुत ही सूक्ष्म अंतर है। यानी कि नगर का बात जब बात की जाती है तो किसी एक पार्टिकुलर नगर की बात की जाती है और उस नगर का कैसे विकास होता है और वो पार्टिकुलर नगर अपनी किस अवस्था में है, इसके बारे में अध्ययन किया जाता है। जबकि नगरीकरण में एक देश के जो सारे नगर हैं उनका अध्ययन किया जाता है और देश की कितनी जनसंख्या नगरों में है और नगरों का विकास कैसा है, इसका अध्ययन किया जाता है। तो हम नगरों की भी अवस्थाएँ देख लेते हैं। नगरों की अवस्थाएँ हमने यहाँ पर लिख ली हैं। सबसे पहले जो है वो पूर्व नगर होता है, यानी नगर से पूर्व की अवस्था होती है। इसमें नगर का विकास बहुत कम होता है, गांव के हिसाब से ही लोग रहते हैं, जैसे कि ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं और दूर दूर बस्तियाँ, उस गांव के आसपास बस्तियाँ बनना शुरू हो जाती हैं और गांव उसका विकास जो है वो धीरे धीरे नगर की तरफ होना शुरू हो जाता है। अगला है सभ्य नगर। गांव की ये जो बिखरी हुई बस्तियां हैं वो और घनी हो जाती हैं तथा नगर का एक विकास हो जाता है और नगर एक पूर्णतया नगर के क्षेत्र में आ जाता है, तो इसे सभ्य नगर कहते हैं, पॉलिस नाम से जानते हैं, इयोपोलिस और पोलिस। अगला है महानगर यानी कि मेट्रोपोलिस। तो मेट्रोपोलिस नगर में जो है वो जनसंख्या का बहुत अधिक विकास हो जाता है और उसके किनारे पर भी जो बाहरी क्षेत्र है वहाँ पर भी जनसंख्या का खूब विकास होता है और खूब नगरीकरण हो जाता है और नगर में सारी सुविधाएं यहाँ पर मिलना शुरू हो जाती हैं। तो ये महान नगर यानी कि मेट्रोपोलिस नगर हो जाते हैं। चौथी अवस्था विकसित नगर हो जाते हैं, यानी कि यहाँ पर जो है नगरों के आसपास जो रहने वाला क्षेत्र होता है वहाँ पर भी नगरीकरण हो जाता है और नगर पूर्णतया विकसित हो जाते हैं। जैसे कि हमारे देश के कुछ बड़े नगर मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ जो होते हैं वो हैं मुंबई और मैक्सिको, ऐसे जो नगर हैं वो पूर्णतया विकसित नगर हैं। अगला है ह्रासोन्मुखी नगर, यानी कि ये वह नगर हैं जब नगरों का विकास जो है वो कम होने लगता है, यानी कि नगरों का ह्रास होने लगता है और नगर धीरे धीरे अपने नष्ट प्राय होने लगते हैं और अगली ये नष्ट प्राय ही नगर होता है मेट्रोपोलिस सिटी, जैसे कि वैशाली, कन्नौज और हम्पी। ये जो देश हैं वो, ये नगर जो हैं वो पूर्णतया अपनी अवशिष्ट अवस्था में पहुंच गए हैं। अगला है यहाँ पर दस हमने जो नगर दिए हैं, जैसे कि टोक्यो, ये विश्व के नगर हैं जो नगर टॉप टेन नगर हैं, बड़े बड़े नगर हैं, तो सबसे बड़े नगर टोक्यो है, उसके बाद दिल्ली है, फिर शंघाई है, बीजिंग है, फिर उसके बाद मुंबई आता है, फिर साओ पोलो और मैक्सिको सिटी, फिर ओसाका और काहिरा और ढाका। ये दसवां नगर जो है वो ढाका है। तो इस तरह हमारे विश्व के जो है नगरों का विकास होता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं शीघ्र ही अपने एक नए वीडियो और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। तो मिलते हैं दोस्तों शीघ्र ही, तब तक के लिए जय हिंद।